नमस्कार। यूटीआईएक्स ब्लॉकचेन आधारित ई टिकटिंग प्लेटफॉर्म जो दुनिया भर में इवेंट आयोजकों को ऑनलाइन टिकट बेचने की क्षमता प्रदान करता है, ने घोषणा की है कि उसका मूल यूटिक्स क्रिप्टोक्यूरेंसी इनाम टोकन 31 अक्टूबर से बिटमार्ट एक्सचेंज पर खरीदने और बेचने के लिए उपलब्ध होगा। क्रिप्टो एक्सचेंज बिटफाइनेक्स की साप्ताहिक रिपोर्ट के नवीनतम संस्करण से पता चला है कि बिटकॉइन बीटीसी में आने वाले महीनों में भारी अस्थिरता का अनुभव होने की संभावना है। बिटफाइनेक्स अल्फा रिपोर्ट के अनुसार, क्रिप्टो बाजार वर्तमान में बिटकॉइन के इतिहास में सबसे लंबे समय तक कम अस्थिरता अवधि में से एक में है। हालाँकि, यह प्रवृत्ति बदल गई है, क्योंकि परिसंपत्ति की 24 घंटे की अस्थिरता में हाल ही में 9 घंटों के भीतर 1200 परसेंट की वृद्धि देखी गई। डीसी सर्किट के लिए अमेरिकी अपील न्यायालय ने अपने पूर्व फैसले की पुष्टि की है, जिसमें securities and exchange commission SEC को क्रिप्टो कंपनी के अग्रणी जीबीटीसी फंड को bitcoin exchange traded fund ETF में बदलने के ग्रेस्केल इन्वेस्टमेंट्स के प्रस्ताव की समीक्षा करने का निर्देश दिया गया है। यह घटनाक्रम एसईसी की हालिया घोषणा के बाद आया है कि उसका अदालत के फैसले के खिलाफ अपील करने का इरादा नहीं है। उत्तरी अमेरिका प्रमुख क्रिप्टोकरेंसी बाजार के रूप में उभरा, जिसका जुलाई 2022 और जून 2023 के बीच अनुमानित ऑन चेन मूल्य 1.2 ट्रिलियन डॉलर था। चैनालिसिस की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार, यह आंकड़ा इस अवधि के दौरान देखी गई वैश्विक लेनदेन गतिविधि का 24.4 परसेंट है। क्रिप्टोकरेंसी अन्वेषक ज़ैकएक्सबीटी ने सोशल मीडिया पर खुलासा किया है कि उनके एक्स खाते और कुछ अन्य लोगों को अनिर्दिष्ट कारणों से अतिरिक्त जानकारी के अनुरोध के लिए अदालत से एक सम्मन प्राप्त हुआ था। 21 अक्टूबर को उन्होंने अनुरोध के संबंध में दो स्क्रीनशॉट साझा किए।